Hi guys, welcome back to my youtube channel. I hope you guys are safe and doing great. So guys, मैं इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ diwali glow up at home. आप कैसे घर पे ही कुछ प्रोडक्ट से ग्लोइंग स्किन पा सकते हो। एंड यार इतने हम बिजी हो जाते हैं ना साफ़ सफाई में घरों की कि हम अपनी स्किन का केयर करना भूल ही जाते हैं। घर तो चमक जाते हैं बट हमारा स्किन एकदम डल एंड ड्राई हो जाता है, जिसके वजह से हम Diwali के दिन एकदम थके हारे से दिखते हैं। तो चलो गाइज इस बार अपने स्किन को पटाखा बॉम्ब एंड फुलझड़ी की तरह चमकाते हैं। सो गाइस सबसे पहले हम करेंगे अपने फेस को एक्सफोलिएट, जिसके लिए मैंने लिया है थोड़ी सी पीसी हुई चीनी एंड राइस फ्लोर, चावल का आटा एंड हाफ टमाटर। इससे हम अपने स्किन को स्क्रब करेंगे एकदम आराम से। मैंने इस पे वीडियो फास्ट फॉरवर्ड कर दिया, बट आपको यहाँ पे आराम आराम से करना है। एंड आप मार्केट का भी कुछ यूज कर सकते हो जो भी स्क्रब आते हैं, बट मुझे ये ज़्यादा इफेक्टिव लगता है तो मैं यही करती हूँ। गाइज अल्सो टमाटो आपके फेस को ब्राइटन अप करने में मदद करता है, इससे काफ़ी अच्छे से आपका डेड सेल्स जो भी है निकल जाता है। मुझे तो ये बहुत अच्छे लगते हैं। एंड जो भी बचा कुछ है उसको अपने हैंड पे रब कर लूँगी। फेस के साथ हैंड को भी चमकाना ज़रूरी है। देन मैं करूँगी अपना हेयर केयर। हेयर केयर के लिए मैं पहला स्टेप जो करूँगी वो है हमारा हेयर मास्क अप्लाई करना। तो हेयर मास्क के लिए मैं यूज़ करूँगी पिलग्रिम का हेयर मास्क। ये मुझे बहुत टाइम से मतलब अच्छा लगता है, ये मेरा one of the favourite mask बन चुका है। एंड गाइज मुझे ऐसा फील होता है कि ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है फॉर माई हेयर। गाइज आप चाहो तो कोई होम रेमेडी भी यूज़ कर सकते हो, बट मुझे ऐसा लगता है ना कि इतना टाइम किसी के पास नहीं होता, और स्पेशली Diwali पे तो बिल्कुल भी नहीं होता यार। तो जो भी मार्केट वाले ही हेयर मास्क मिलते हैं वो आप अप्लाई कर सकते हो। देन मैंने अप्लाई करने के बाद अपने बाल को टाई कर लिया है क्लचर से। सो गाइज थर्टी मिनट हम हेयर मास्क को रखेंगे अपने बालों में एंड तब तक फेस पैक बना लेते हैं, क्यों ही अपना टाइम बर्बाद करना। तो सबसे पहले मैं गुड वाइब्स का उपटन पाउडर ली हूँ एंड उसमें मैंने मिक्स किया है एलोवेरा जेल जो कि पतंजलि का है। Half tomato and half lemon का जूस मैंने इसमें मिक्स किया। गाइज मुझे स्पेशली ऐसा फील होता है ना कि नींबू मेरे फेस को अच्छे से क्लीन कर देता है, तो मैं स्क्रब कर लूँ या पैक में यूज़ कर लूँ, मैं कर लेती हूँ एक टाइम। एंड गाइज आलसपन का भी हद होता है, मेरे पास ब्रश नहीं था, ब्रश लाने जाने के कारण मैंने ना ऐसे चम्मच से ही उसे अप्लाई कर लिया, कोई बात नहीं, होता है। एंड गाइस सच्ची बताऊँ मैंने काफ़ी टाइम से अपना वैक्सिंग नहीं करा है एंड वीडियोस में आपको बार बार मेरे हैंड्स के हेयर्स दिखते होंगे, बट मैं थोड़ा सा इसे डिले कर रही थी क्योंकि मुझे अभी कोई स्किन प्रॉब्लम हुआ था जिसकी वजह से मैं वैक्स नहीं कर रही थी। सो गाइज मैंने वैक्स कर लिया एंड जो भी मैंने पैक यूज़ किया था वो ड्राई हो चुका है, सेमी ड्राई, आपको पूरा ड्राई नहीं करना है, तो मैंने उसे वॉश कर लिया।
सो गाइज़ अब मैं यूज़ करूँगी एलोवेरा जेल पतंजलि का फेशियल हेयर रिमूव करने के लिए। आप कभी भी ड्राई फेस को अपने सेव मत करना, इससे बहुत सारे कट लग सकते हैं। सच बताओ गाइस तो आपको रेजर हमेशा यूज़ भी नहीं करना चाहिए। मेरे तो इतने थिक बाल हैं ना, बहुत जल्दी हेयर ग्रोथ हो जाते हैं, तो मैं इसको हमेशा यूज़ नहीं करती हूँ। कभी कभार इमरजेंसी के लिए ही आप भी यूज़ करो और मैं भी कभी कभार इमरजेंसी के लिए ही इसे यूज़ करती हूँ। एंड गाइज आपको ये एकदम आराम आराम से करना, बिल्कुल भी इतना तेज़ी में मत करना। मैंने वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड पे किया था। एंड गाइज हेयर मास्क मेरा ड्राई हो चुका है एकदम, तो अब मैं जाऊंगी शावर लेने। शैम्पू के लिए मैंने यूज़ किया है बी ब्लंट का शैम्पू एंड बी ब्लंट का कंडीशनर। इससे आपके हेयर्स काफ़ी स्मूथ हो जाते हैं। एंड गाइज बॉडी वॉश के लिए मैंने यूज़ करा है कामिस्ट एट प्ले का बॉडी वॉश। बॉडी स्क्रब के लिए मैंने यूज़ किया है एम कैफीन का बॉडी स्क्रब, ये मेरा ऑल टाइम फेवरेट है। एंड स्क्रब आपको वीक में दो बार कर लेना चाहिए। सो गाइज मैं आ चुकी हूँ शावर लेके एकदम फ्रेश फ्रेश फीलिंग्स के साथ। एंड अब मैं यूज़ करूँगी मॉइस्चराइजर। ये सुगंधा का बॉडी लोशन है, बहुत इफेक्टिव है गाइज। एंड गाइज थोड़ा सा और फेस को चमकाने के लिए मैं यूज़ करूँगी पिलग्रिम का पीलिंग सॉल्यूशन। आपको दो चार ड्रॉप्स लेके अपने फेस पे अप्लाई करना है एंड जेंटली मसाज करना है एंड टेन मिनट्स के बाद उसे वॉश कर लेना है। इसके बाद आपको ना आपके फेस पे चांद नज़र आने वाला है। आफ्टर टेन मिनट्स मैंने इसे वॉश कर लिया है एंड साफ टॉवल के हेल्प से अपने फेस को ड्राई कर लिया है। एंड अब मैं यूज़ करूँगी अपना बेसिक स्किन केयर जो कि मैं डेली फॉलो करती हूँ। सो गाइस सबसे पहले मैं यूज़ करूँगी मिनिमलिस्ट का टोनर। ये काफ़ी अच्छे से आपके स्किन के पोर्स को मिनिमाइज़ कर देता है एंड जो भी ब्लैक हेड्स है उसे रिमूव भी करता है एंड आपके पोर्स को टाइट करता है। एंड अब मैं यूज़ करूँगी मिनिमलिस्ट का सीरम जो कि स्पेशली मैंने लिया है अपने ब्लैक हेड्स के लिए। यार इस आजकल इतना ब्लैक हेड्स ने मुझे परेशान कर रखा है, सो मैंने ये यूज़ करना स्टार्ट करा है। अब मैंने अप्लाई किया है मॉइस्चराइजर जो कि लैक्मे पीच मिल्क का है एंड ये मेरा ऑल टाइम फेवरेट है गाइस। मैं लगता है मैं इसे पाँच छः सालों से यूज़ करती हूँ और मुझे यही पसंद आता है। एंड गाइस वीडियो बना बना के ना मैंने अपने आइज़ का बैंड बजा लिया है, तो मैं यूज़ करूँगी आई क्रीम। एंड ये है मेरा all time favourite Dot and Key का lip balm. So guys hair wash करने के बाद मैं अप्लाई करूँगी लॉरियल का हेयर सीरम। यार ये वाला हेयर सीरम अप्लाई करने के बाद ना मेरे हेयर्स में काफ़ी फ़र्क पड़ा है। मेरे हेयर्स इतने ड्राई एंड फ्रिजी थे ना, हमें हमेशा ऐसा कोई सीरम कंडीशनर ढूंढती थी हेयर्स को स्मूथ कर दे, बट इसने वाकई में काम कर दिया। और ये था मेरा ग्लोई डोई सा स्किन। यार सारा काम तो हम लोग हाथ से ही करते हैं, तो अपने nails को कैसे पीछे छोड़ सकते हैं, ये तो बेईमानी हो गई ना। तो चलो थोड़ा सा nails का भी केयर कर लेते हैं। नेल पेंट रिमूव किया, देन नेल को शेप दिया, थोड़े बहुत जो भी एक्स्ट्रा nails थे, एंड नेल पेंट लगाया, तो हो गया हमारा नेल केयर। एक दो स्टेप करके हाथों की खूबसूरती भी बढ़ा ली गई। सो गाइस ये था video, कैसा लगा कमेंट में बताना, सब्सक्राइब कर लेना, video को लाइक कर देना।